प्रोडि आप लूट चल्दो शिखा है कि सटेट की डेफनेशन क्या है स्टेट वह एंटिती टि एब जो की कंट्रोल कर रहे है और स्टेट वह वो भी entity tree है जहांपे उसे 51% से ज़्यादा शेर्स खरीद रखे हैं जैसे अपने देखा कोई भी government school क्या state है हां state है क्या कोई सरकारी school हो गया या नोजगर school state है नोजगर school state नहीं है क्या कोई coaching institute state है नहीं है तो कोई भी government building होगी वह state होगी क्या ताजमल state है अगर को सरकारी में जासे benefit मिलते हैं वैसे सबसे इंपोर्टेंट जो की सबसे यादा यूज होता है वो है आर्टिकल 14 अब आर्टिकल 14 क्या है यह समझ लो पेपर में अगर सवाल आएगा ना तो यह वाला आर्टिकल अगर ना है तो फिर मेरा नाम बतल देना अब यह आर्टिकल इतना इंपोर्टेंट है कि सारा खेली इस आर्टिकल पर है हमने क्या सिख है शुड़ू से कि हर जैसे अपने बच्वन में एक सीच रुखते आए ना कि हर आदमी और दूसरा आदमी में बेदबाब नहीं करना सब आदमीं बराबबर है तो आर्टिकल 14 बोलता है राइट टू तो अब आड़कल 14 बोल रहा है जैसे अब यूनिफॉर्म सीविल कोड के भी बात हो लिए है उनिफ्रलम सीविल कोड में क्या है कि जब इतने इतने लोग है अलग-अलग टाइप के लोग है फिर भी डिलीजन्स चाहे किसी का अलग हो पर हमें यह होना चाहे है ना कि एक ज बॉलते हैं अर्टिकल समझ में आएगा ना तो आगे कुछ भी समझ में नहीं और इम्पोर्टेटन और उसका अलगी मजह है फिर अब दो लाइन का आर्टिकल है पहले आर्टिकल की डेफिनेशन देखते हैं फिर आगे चलते हैं कि अगरे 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 को इसको खोलना ही पड़ेगा रैपसाइट से ठीक है यह आ गया आर्टिकल 14 की डेफिनेशन पड़ो दोबारा पड़ते हैं मतलब कि अगर कोई भी स्टेट के लावा दूसरी जगह है ना जैसे मानलों कोई प्राइवेट ओगनाईजेशन है वो बेदबाब कर सकती है लेकिन जो स्टेट है स्टेट का मदलब सरकारी ओगनाईजेशन है वो बेदबाब नहीं करेगी तो स्टेट शैल नोट डिनाइए स्टेट किसी को मना नहीं करेगी तो एनी पर्सन एकुलिटी बिफोर दा लो ठीक है और उखकी है और इक्वल प्रॉट्य कर लोर वी इन या न खुन सौन हो ठाज अगर में कैसे उसका चेंज करवाओ तो मैंने का आप तो बैटेर है ठीक है तो अब क्या है चाहे ट्रांस जेंडर हो पिमेल हो मैल हो किसी में बेदबाब नीकरेंगे हम यह निगांगे तो मिले ट्रों में जा रहे हैं तो क्यों लिखा हुए कि महिलाओं के लिए सीट इज़र्व ह कि यह तीन सी लड़कों के लिए तीन सी लड़कों के लिए क्यों मनाया हां कि तो इस आर्टिकल पर तुम आगे सब छोड़ो यह आटिकल बोल रहे हैं कि स्टेट शाल नो डिनाई मैट्रो स्टेट है इस आर्टिकल के साफ़ से लिए इस आर्टिकल के साफ़ से हो रहा है और कोई अगर आर्टिकल होगा तो हम सोचेंगे तुम्हें बोलना चाहता सार अगर यह आर्टिकल पैसे पूछ दिया हो और में को निचे सवाल पुछ दिया तो मैं करूँगा डिस्क मेश हो रहा है यह लोग गलत है तो और तुम्हें हटाओ गे किस लोग के साथ पर कोई और भी आर्टिकल होगा जो उसको सब्सक्राइब कर रहा है वो भी सीखेंगे पर यह आर्टिकल के साथ से इसमें एक लाइन है जो आपने को पढ़नी है पहले तो यह पढ़ लेते हैं था साथ आर्टिकल इस क्लिली इन टू पार्स वाल इट कमांग्स शेट शेल नो डिनाई अनी पर्सन एकुलिटी बिफर लोग इट आल्सो कमांग्स एट सेट नो डिनाई दा एकुलिटी बिफ दिस्कुलिटी बिफर नो डिनाई पार्स एकुलिटी बिफर लोग इटे रहें जैसे मानलो पहले क्या हुआ अलग-अलग लोग थे का सिस्टम अन गया अपर का स्लोवर का स्को क्या करने लगी दबाव में डानने लगी उनको इकठे ने बैटने दे रही है उनसे वह वह डिस्कुलिटी ना हो तो हमने रिजर्विशन बना दी अब क्या हुआ कपिल शर्म है और अंकु शर्म है हम दो लग लग है कपिल शर्म पा कितना कमा रहा है 100 क्रोड रृप मैं कितने कमाना हूं कुछ भी नहीं अगर वह भी और मैं भी सेम ही टेक्स दे तो कितना गलत ह थियुक्य न? तो हम लोगों को… अगर माझे को भे बोले 30% tax देना है या 10 mio tax को भी 10 mio देनना तो जाइजी नहीं है तो हम क्या करेंगे? एकवल को equally treat करेंगे unequal को unequal treat करेंगे समझ में आया? equal should be treated equally अगर कोई unequal है ना उसको unequal treat करेंगे मतलब कि अगर कोई आदमी वीकर सेक्षन है तुम उप वीकर सेक्षन को एक टाइप से ट्रीट करेंगे वह क्लास होगी हम क्लास की बैसिट पर डिस्क्रीमिनिशन करतेंगे जैसे कि अगर अब ये तुम एक्जाम्पल देना तीन डाइब के लोग होगे मालो कपिल शर्मा हो गया अब यह कमारा सो क्रोड रुपे मालो मैं हो गया मैं कमारा मालो 10 प्रोड रुपे कमा नहीं न वैसे लिख रहाँ और एक और है मालो यह शर्मा वह कमा रहा है सिरफ 10 रुपे अब गौर्मेंट करें बहुत तुम तीनो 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 बड़ाबर एक्कोल टैक्स देड़ो तुगलत है ना तो हमने इस लाइब न से इतने लेंगे सामने वालों से इतने लेंगे और अगले वालों से इतने लेंगे तो हम क्या करेंगे अगर कोई 100 क्रोड और दूसरा 100 क्रोड को माने वाल है ना ऐसे नहीं कर सकते है भाही तू तो कम देदे तूससे ज्यादा लेंगे 100 क्रोड वाली क्लास से एक तो साथ लाग से उपर वालों को टेक्स देना है अभी अप्डेट आया था बजट में ठीक है कि साथ लाग तक कोई टेक्स नहीं देना पहले पांच लाग थी लिमिट अब साथ लाग बोल दिया अगर आप पिश्य साला लेगे अभी ठीक है चलें अगे इसमें तो कोई डाउट नहीं है अब एक चीज और जो अपने को सीखनी है ना वह क्या है कि आर्टिकल फोटीन एक यह चीज तो बोली रहा है आर्टिकल फोटीन यह क्या बोल रहा है कि आर्बिटरीनेस नहीं चलेगी मतलब कि अब तुम लोग सो सकते हो कि अगर ऐसा भी होगा ना मान लो इस पर आते हमने अब गॉर्रोंनमेंट रिजर्वेशन दी हैं ठीक है अब रिजर्वेशन में ऐसे हैं कि मान लो पार्लियमेंट होगी building ठीक है ऐसे आधो पार्लिमेन्ट बिलिंग में यह सिस्टम है कि अगर घंगनगार कि Sheet है ना वो रिजर्व है किसी कैटेगरी के लिए तो वहीं लड़ेगा बाकि लड़े नीस कि तो तुम यह नि कह सकते है वह एक लड़े नहीं करें हो और यहांं पर 50वाले को फेल वोडुड है इंको और इंको इकुली ट्रीट करना गलत होगास तो यह चीज भी article 14 बोबाएं तो इक्वाल को इक्वाली करना है अने शाल utan आया समी आीच करें हां नहीं गलत क्यों है उन्होंने राजस्तान की की है तो उन्होंने ये बोला है कि जो राजस्तान के लोग है ना ठीक है वो लोग ने टैक्स पे किया और NLU बना ठीक है तो हम इंको बेनिफिट दे रहे हैं हर NLU अपना बेनिफिट दे रहे है NLU पटयाला पहले ही दे रह तो उनके लोगों के लिए अलग से रिजर्वेशन है क्योंकि तुम से जमीन लिए हमने तो वह अलग क्लास के आगे ना पर ऐसे नहीं बहुत हुआ कोई फ्रीडम फ्रीडर से उनके लिए बीए सीट रिजर्व है ठीक है को जम्मु यह कश्मीर का रेजिदेंट है उनके लिए भी सीट रिजर्व है आया नहीं नी सिंद्व वल में कोई भी होगा उस गाम का रर है वोगि तुम से जमीन लेखे तो अन्य लिए बनाया अचीन क तुम को रिजर्व करती आया समय में आर्टिकल 14 अब आर्टिकल 14 बहुत इंप्पोर्टेंट है ध्यान रखना आर्टिकल 14 बस इतना बोल रहे है कि एक्वल्स को एक्वली ट्रीट करने एक सवाल वो पूछता हूं फिर आगे चलते हैं सवाल पूछोंगा कोमल से कोमल हमने क् सभी तुम यह लिए आर्टिकल पोटेंट इक्लिक सब्सक्राइबिए है तो वह किसीकोम चैज़ में तुम यह मारें द्रुकत क्वात ने है और हुआ इस्वारे कोलिक चैने अदुरम सब्सक्राइब नहीं है क्या्त द्रुर्ट थे लिट हमाणकर घ्रत फर घंड गशत क थिए कि अगर आपने चिंटी मार दिया चिंटी मार दूंग कोई अधिक्कत नहीं है पर मैं हीरन मार दूं तो आ जाएंगे सर्मान खांग को मानने जैसे चिंटी छोटी के और हीरन बड़ा है डेंसिटी अगर मच्छा को मारे है वो लाउट जला रहे हैं ऐसा मान लो चलो मच्छा मरते नहीं है रैकेट से उससे हाँ मैं करूं और दिक्मिनेशन कर रहे हैं मॉड़े हैं क्या विशलिए क्या तरिया क्यों कर रहे हैं कि श्टों को खाना आलाग करते हो लोग आगे जाएंगे मां bastard हम काव खाते हैं अब यहीं तो है ना बीफ का चत्र है राउल गंदी पता नहीं किसे एक लीडर ने बोला कि में को बीफ पसंद है और इवन जो सीजी आई अमर्क काट जो रहा चुका है उसने बोला करता मैं बीफ खाता हूं क्या दिक्कत है क्यों लोग आई राइट है एक इससे क्या गलत है क्यों गलत है क्यों हमें पता है अगर उनका भी वोट होता है ना तो नेता लोग उनको भी गारते हैं नी नी वहीं तो में भी कुछ नी होगा हम लोग क्या कर रहे हैं सब से मतलब भी है ठीक है वह है ना जैसे वो कावाती अपने में थोड़ा सा दिमाग क्या आ अपनोंने बैंडी बचा दी बाकियों की और में लगता है जो बाकी वाले जानवर होंगे ना वह सोचते होंगे यह कपड़े पैन के त्यार होंगे श्कूल जा रहे हैं नाटा करें हम मस्तिल सो रहे हैं तो सोचते होंगे ना जैसे सब्सक्राइब करें कोगे अने बिच्चंगों करें करेंगे मैं अलग कर दो करेंगे मैं अराम हैं चुप चाप कश्मीर जाहें रहें आखे चलते हैं आर्टिकल 15 पर आते हैं पर सब मोम आया है कुछ ही वह नहीं अब तुम इतके सो जो क्लाइटिफ निकाल के क्या ज़ज्मन के क्या हो गया जाना तो है उपर है नीन नीन राम से सो एक बढ़िया स्लीप वैल का वो लगवाव गद्दा और कुछ आने जाने नहीं है तेक है चलो आर्टिकल 15 निकालते ह कॉमर के बापा को लिंक वेजा है नहीं है अब सिर्फ हमने उनको लिंक वेजा है जो जो बस देख सकेंगे अच्छा फिर पापा देख रहे होंगे अब पापा का फोन आ जाए कि भाई कि यह वाला चीज है ना आर्टिकल 15 निकल नहीं रहा इसमें एक सक्षिन नहीं है एक पर ऐसे करते हैं पीडिया फी डाउन्लोड करते हैं कि एक एक हैं कि क्या कि एक्वालेटी के नंदर कितने सक्षिन है पोटीन से शुरू होंगे ठेक है यह इसको डाउन्लोड कर लेते हैं टाइम लगेगा थोड़ा सा इतनी किसी ओनलाइन वाले को अगर डाउट होना तो कमेंड में टाइप कर देना गूगल से रिश्वार शुरू गया गूगल ही तो है जो से फाइल अब आर्टिकल 14 एक बार दुबारा देख लेते हैं फिर 15 पे चलते हैं यह आर्टिकल 12 था यह अपने एक मिंट आर्टिकल 13 आर्टिकल 14 अरे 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 भाई नीचे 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 आर्टिकल 15 आ गया ठीक है आर्टिकल 15 क्या बोलता है आर्टिकल 15 ने यह चीज़ आर्टिकल 15 बोल रहा है कि जो स्टेट है ना वो किसी को रिलीजिन के बार दिस्क्रिमिट नीच करेगा मतलब अगर कोई हिंदू है मुसलिम है एक के ब्राबर है सिख है क्रिशन है एक के ब्राबर है अगर मानलो जैसे अभी राम कहा रहा था कि मेरा जनम पंजाब में हुआ है तो हम डिस्क्रिमिट नीच करेंगे खहीं पर आपका जनम हुआ है लेकिन डो मिसाइल पर हम कर सकते हैं जैसे अब कर रहे हैं कशिश का सवाल था NLU जोदपूर ने क्या बोला कि 25% सीट हम राजिस्तन वालों को देंगे जो डॉमिल साइल हैं करो डिस्कुमिनेशन उस पर कर सकते हैं वो पंजाब वाले केस नहीं कर सकते हैं कि हम में क्यों नहीं कर रहे हैं बिहार में यह बोल दि सब्सक्राइबीने स्ट जिसक्षर इस पर रहे हैं art 15 में बास इतना लिखेलो religion, race, caste, sex, place of birth इन में से discrimination कर सकते हो इनमे discour southern नहीं करना और discrimination कुसे पर कर सकते हो डॉमिल पर हाँ क्या इस पर कर ये इस बिदेन कि नहीं सकते या की इस पर करी नहीं सकते है 그럼 क्योंकि लोग रहे हैं उनका में हम इसलिए करें हैं कि हम अभी क्या कर दो लोगी फूरीन जो पहले बाद कर था वो बोला था इक्वल शूट भी ठीटेड एक्वली अनिक्वल शूट भी तो वो उस आर्टिकल के हल्थ से जज्ज्मेंट आ गई सबीका इक्वल राइट है सबीका इक्वल राइट है पर इसमें यह बोरा का है कि हमें एक बार सिचेशन वराबबर करने के लिए ना जब नोर्मल आजागी तब हम अठा देंगे और कब आय पता नहीं अभी अगर मानलो एक फोटो थी उसमें का था एक मिट एक फोटो थी उसमें एक दिवार है वह बहुत उन्ची है और उसमें एक जना चेयर पर है एक जना जमीन पर है एक जने के पास डो स्टूल है और एक बिल्कुल निच्छे है तो उसमें उसका मैसेज यही था कि अगर एक बच्छा मैच देख नहीं पा रहा और एक तीन टेबल पर है तो वह गलत है ऐसे नहीं कि एक अब यह पॉलिटिक्स का टॉपिक है वैसे होना चाहिए नहीं होना चाहिए वह अलगी डिबेट है पर अब भी लोग बनाव है कि इन्हों ने करक है नुपसान हो रहे हैं इसका लोग का मिस्विज हो रहा है कुछ प्रॉपर रेगुलेशन होने चाहिए थी ताकि सब क्या अब भी क्या कुछ लोग में लूप होल्स है पर लोग को कर सकते हैं चेंज अपन ठीक है चलें आगे आगे आते हैं second line पे no citizen shall on the grounds only of religion, race, car, sex, place of birth और any of them be subject to any disability, liability, restriction or condition with regard to किसी को भी shop में जाने से मना नहीं करना, किसी को भी value करने से मना नहीं करना कोई भी state को हम नहीं बोलेंगे यानि यह पहले आसे था कि value नहीं करना बातिंग काटी नहीं करना, roads नहीं करना, public resort नहीं करना अब एक चीज जो है वो गलत है वो क्या है कि बचारे जो लोग है जिक पर पढ़ाई का access ही नहीं है ठीक है वो बहुत ही पीच्छे चले गे तो हमें ज़रूरत है उनको तो हम बड़ाबर करें ठीक है लेकिन अब जैसे बोलने कि गुर्दवारा है कि गुर्दवारे में बिना स्विय डखे नहीं जाना तो गुर्दवारे की वो रिलिजियस है अपने पर गुर्दमेंट की नहीं है ना तो उसमें आप राइट लो मैं यहां पर बोल सकता हूं में कोई बी लड़का नहीं आए कोई बी लड़की नहीं आएगी मैं कर सकतो कोई बीजियं और यह कोमल है कोमल करें यह बर्सका बटें आपने कर दो कि दूंगा है। इन दो को पर्टि दूंगा यह तो गलत है हमें भी दो पार्टि तो यह सटेट अबी है आया समें? चले आगे इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, थर्ड पढ़ लो, नथिंग इस आर्टिकल शार्ट प्रिवेंट अस्टेट फो मेकिंग एनी स्पेशल प्रोविजन फो वूमें और चिल्डरन के लिए कोई भी प्रोविजन बना सकते हैं, मतलब कि अगर ये लड़किया मैठी है ना, गोर्मेंट चाहे तो इनके लिए अलग से कुछ लोग बना सकते हैं, कोई डिस्क्रिमिनिशन नहीं है, जैसे मैट्रो में, उन्हेंने बोल दिया लड़कियों के सीट है, ये भी बोल सकते हैं, ये पूरी मैट्रो लड़कियों के लड़कियों के लिए असा कुछ नहीं है, uh, mon be to freak है, यहां पर छाथ को वूमन में फरक है क्या वैसर से है कि मुझा सब्सक्राइगी इसुन जाएगे और गुर्ल में क्यों नहीं आएगी मून में एक साल की एक गंट की लड़की ना वह में आ जाएगी है कि क्यां पर वह थोड़ी लिख्या के आंती यह कुछ प्रोच आगे। चलो, अब ज्यादा बस्ता बस्ता बहुत हो गया। ज्टी सिर्ट बात जाओ, अब बस्ता बॉस्ता अब आटिकल फॉपटिंग में लाइन दे रखिया है एक्वल शूड बिटर एक्वली अनिकुल हम अनिकुल मान रहे हैं एक वोमेन को वीकर सेक्षिन है तो आर्टिकल 14 और 15 को दोनों को इकठे चले ना तब वो मिल जाएगा खाली आर्टिकल 14 के साफ से गलत है ठीक है आर्टिकल 15 में वो बोल दिया कि कोई भी रोकेगा नहीं वोमेन और चिल्डरन के लिए दोन एक पमटर टाना क्या आर्टिकल 14 का वालेशन हो रहा या नहीं हो रहा हमारा नलू था उसमें बोल दिया कि जो लड़की है न वह दस बदे तक लड़कों का ब्रब्द कभी हो लड़कों का बालेशन हो रहा है लड़कीों स्पेशल लोग बना सकते थे वह तो मुने क्यों तुम बंद हो जाए और लड़कों को तुम कहरें रात को दो बज़े आए तीन बज़े आए और उन्होंने वहाँ पर एजुटेशन शुरू कर दिया क्या गर तुम होते हैं क्या आर्टिकल 14 और 15 के हिसाब से डिस्क्रमेशन हुआ या नहीं हुआ सोचो एक बार सेफ्टी फर यहां पर तुम डिस्कमेशन करें वोमें को तो तुमें क्या है वो कर रहा है तो उनको दिक्कत है वो तुम क्यों कर रहे हैं वो यह नहीं कर रहे हैं वो कर दो दस बजे के बाद हां तो इसका क्या है इसमें सलुशन है इसका मैं नहीं कर सकते हैं लेकिन हम क्या कर सकते हैं लेकिन वो मैंतेन करने के लिए टाइम लिमिट लगा सकते हैं इस से यदा नहीं करेंगे ठीक है या इस टाइम के बाद नहीं करेंगे उसमें हुआ क्या अल्टिमेटली वह तो था ही चलना था कुछ दिन के लिए लड़कों भी बंद कर दिया दस मुझे फिर लास्ट में लड़के दिवाल कूद के जाने ल जो सिंगल है वह तो एज़िशन में बैटे हैं जो कपल थे वह वचारे अलग है ठीक है उनको लगा ऐसे एज़िशन में और ने संख्या ना आ जाएं बच्चों की अब बढ़ते हैं हमने आर्टिकल 15 हो गया complete अपना 16 पर आते हैं खाँ है 16 यह आए रहा देर शैल बी एकुलिटी ऑफ अपर्चुनिटी फोर ओल सिटिजन्स इन मैटर स्लेटिंग तो इंप्लोईमेंट और अपॉइंट्मेंट तो एनी ओपीस अंडर दा स्टेट स्टेट में अगर कोई नोक्री निकल रही है सबको ब्राबर का मोगा दे कितना ज्यादा रिटर्न है हजार उपे लगेंगे हर में ने एक लाग पच्छी सेया सार्री आएगी कि वह बचार आफोर्ड ने कर पाते बाहर ना हो एवन कुछ ऐसे एक्जाम से हैं जहां पर यह बहुत दिया वुवमेंट को पेने करना हिमार्चा जुडिश्री में गुवमेंट की जीरो फीस है तेक है उत्रा खंड जुडिश्री में बोला मेल को भी देना फिमेल को देन करना ही नहीं है अराम से पेपर आओ पेपर लेने का काई का टेस्ट है देख ही तो रहे हैं तुमारे कापी लियत बचारों के पास वह नोकरी मांगने आया है तो उनसे ही पैसे मांग रहे हो चले नो सिटिजन शैल और ग्राउंस ओनली अफ रिलिजन रेस का सेक्स अगेस इन रिस्पेक्ट अफ एनी एप्लोईमेंट और ओफिस अंडर अस्ते किसी विभाद पर नोकरी के लिए बेदबम नहीं है डोक्टर की वेकंसी निकले डोक्टर भरदो लॉयर की निकले लॉयर का भरदो आज जैसे जुनियल लिगल ओफिसर की वेकंसी आई है उसक दूदा डिस्क्रमिशन नहीं हो रहा है मैं कहारो में को ज्यादा लोग आता है मैंने खुद ही पढ़ लिया डिग्री कही अगर पेपर में फेल हो दम तो कर देना ठीक है तो लेकिन को पेपर तो देने रो मालो मैं प्लस टू पास हूं तेक है मैंने का मैंने प्लस टू के मत कुछ नहीं किया आज जियत का पर होता है प्लस टूम लें तुम बना रही होसा एक डिट्न कर सकते हो करदो मैंने प्लस में पास हो गया तो में को लगा दो नहीं हुआ तो मत लगा न है कि यह वह उपांच में पर हो रहे हैं अगर में को आता है किसी से ज्यादा में पास्ट डिग्री नहीं है तो जो करें हैं क्यों डिस्किमिशन कर रहे हैं सब्सक्राइं कि यहां पर यहां सिस्टम का क्या करना है तुम लोग बैठे मैं जब क्लास करूंगा ना तो नाम रिखूंगा और उंकी अटेंडेंस से लगाउंगा खुदी और अटेंडेंस से लगाउंगा में को लगा इशीता ने सहीं में पार्टिस्पिट किया क्लास में तो मैं कर दूँगा प्रैजेंट अगर क्लास वड़ा रखी इसने तो इसी बेसिस पर ठीक है और अपने यहां पर यूँ बिना बाद का एक्जाम यूँ चीटिंग होंगी लास में बच्चे बैठ जाएंगे मोबाइल निकालके वह कर रहे है एक बच्चे ने कॉपी खोल ली वह उसका देख रहा है वह जो बच् टीचर आगे घूम रहे हैं असे पिछे निकाल लिए मोबाइल थोड़ी रोकते हैं एंसर में रोकते हैं मिडस जो स्टार्टिकमल एक्जाम थे ना उनमें तो टीचर बार बैटा है वो तो टिक की टूकी आती है उनके लिए उसमें बीजी हो गे रूटी पी रहे हैं तो वाला समझ में आगे ना कि नोगरी में किसी से बेदवाब निकरना शत्रा पर आते हैं आर्टिकल सत्रा क्या बोलता है अन्टच अबलीटी चुआ चाहत वाला सिस्टम खतम पहले यह था कि इसको टच निकरना वो निकरना अब को यह चलाएगा तो फंडमेंटर राइट ब्र इसकी कोई वैल्यू निया हाँ कौन पूछा था आगे आटिकल ध्यान से कैमरे को संभाल के कौन यह वला ना इसके वेरे से दिक्कत हो रही है आर्टिकल एटीन पर आते हैं नोट टाइटल नोट बिंगे मिल्टरी और अकैडमिक डिस्रिक्शन शाल बी कंफर्ट बाइड स्टेट नो सिटीजन उफ इंडिया शाल सेप्ट एनी टाइट फ्रम एनी फॉर्ण स्टेट अब क्या हुआ जब उन्हों देश हजाद हुआ ना 1947 उससे पहले क्या था इससे पहले राजा करूल था तो लोग क्या करते थे उनको अलग नाम से बलाते यह नवाब है ठेक है यह राजा सहाब है अब देश अजाद हो गया अब हमने आइये सारे सिय से सब अज़ बना दिये अभी भी लोग उनको वही बोल कर रहे है तो हमारे नेतां को आया घुसा कोई बटिया अब हम चुन के आये हैं बनके आए अभी ब्रूस तो इंक्वेर र यह सरकार आप मना कर दिया तो ऐसे बोल लें रहे हैं पर गोर्यमेंट ने मना कर दिया राजा रूजा वले आटिकल खटम पुप जैसे वह फिल्मों में भी तो बोलते ना कुमर साब यह सब एसे हाँ तो है पर इनों कुछ ज़्यादा मैतम ना दे आया समझ में आर्टिकल 18 जैसे कई टाइटल थे डिप्टी कैसे जैसे डिप्ती प्राइमिनिस्टर डिप्ती सीम ऐसे कोई अब चले आ रहे हैं कोई कुछ है किताबों में लोग है आर्टिकल 18 बोलता है टाइटल सब बॉलिष हो गए वैसे कुछ हुआ है यह चले जा रहे है एक बद दुबारा रिवाइस कर लेता है जो सिखा है नया ने चिकेंगे अपने शुरू से क्या सिखा अपने स्टार्ट कि सब्सक्राइट की बिड्डिदिंग क्या है स्टेट है प्यक्ति सरकारी स्कूल अगर नवध्य है तो यह स्टेट नहीं है तो ये स्टेट नहीं है यह स्टेट होगी फंडमेटरर राइट ने सकते हैं बाट के उसे हम फर्णामीटर राइट लेंगे टीक है, फिर अपने सीख़्ा, आर्टिकल नमबर 14, आर्टिकल 14 क्या बूला कि एक प Vikt L, को एक्कोली राट्रेट करना है प्रिव अर्टिकल 15 में क्या बूला掉 है, बर्लीजंड रेस काइभ ऍहन प्लेस और हम्किल बर्लख इं किसी को भी हम मना नहीं करेंगे कि तुम्हें नोकरी निकननी या ऐसा कुछ आर्टिकल 17 क्या बोला चुवाचाथ का सिस्टम हटा दिया हमने 18 क्या बोला एबोलिशन ऑफ टाइटेल्स जो भी राजा महराज वाले टाइटेल्स से वह खतम आर्टिकल 19 मोस्दि इंपोटन है आर्टिकल चुटी उस से भी ज़ieran है और चुट यह तीन आर्टिकल को अर्राम से गरेंगे जो पेपर में असली सवाल आते हैं वह बारा से किस में आते हैं ठीक है अब किकको किसिको ओलाइन वाले और देगे अब कमेंट में सब्सक्राइब कोई भी गोर्नमेंट है ना गोर्नमेंट ने जो तो सही है यूँ ही आप इसको बोले ना नवाब है यह है जो राजा महराजा वाला था वो खतम हो गए जो टाइडल से सब कर यह चेयर जाते हैं रखते जाना वहां पर और फिर अहां अरे ओज़स किया रख देना लेकिन यह वह एक सब्सक्राइब है ठीक है अब क्या कर दो बंदना अब कर दो एक मिन बश्क्राइब कर दो